दोस्तो आपने सड़क पर ट्राफिक सिगनल देखा ही होगा उसमें तीन रंग की लाइट होती है जिसमें लाल, पिला और हरा रंग होता है लाल रंग होने पर आप गाड़ी रोग देते है पिला होने पर आप तयार हो जाते है और हरा होती ही आप चल देते है लेकिन ट्राफ दोस्तो इस वीडियो को अन्तक जरूर देखिया और इसी तरह रोचक जानकरी जानने के लिए तुरंत ही हमारे चैनल एक्स्ट्रा नोर जड़ा को अभी इसी वक्त सब्सक्राइब कर दीजेगा तो दोस्तो आएए देखते हैं कि आखिर इन्हीं तीन रंगों का उपयोग क्य किया गया तुमीत्रों हम सबसे पहले बात करते हैं लाल रंग की अन्य रंगों की अपेक्षा लाल रंग बहुत ही गाड़ा होता है यह हमारी आखों रेटिना पर सबसे पहले प्रभाव छोड़ता है यह बहुत दुर से ही दिखने लगता है इसके अलावा लाल रंग का प्रयोक इस बात का भी ही संके देता है कि आगे खत्रा है तो दोस्तो इसकी वज़े से लाल रंग का उपयोक ट्राफिक सिगनल में किया गया है तो मित्रो अब हम देखते हैं पीला रंग पीला रंग उर्जा और सुर्य का प्रतिक है यहां रंग आपको बताता है कि वापस अपने उर्जा को समेट कर तयार हो जाए ट्राफिक सिगनल पर पिले लाइट का मतलब है कि आप अपने वहान की इंजन को स्टार्ट करे तो दोस्तो इसी वज़े से ही पिला रंग का भी उपयोग ट्राफिल सगनल में किया गया है मित्रो अब हम बात करते हैं तिसरे रंग की जिसे हम हरा रंग कहते हैं हरा रंग प्रकृती और शांती का प्रतिक है हरा रंग आखों को सुकुन पहुचाता है ये रंग खत्रे के बिलकुल वीपरित होता है इसलिए इसे वहानों को आगे बढ़ाने के लिए किया जाता है तो दोस्तों यही वज़ा है कि हरा रंग ट्राफिक सिगनल में यूज़ किया जाता है मित्रों अब हम देखते हैं आखे ट्राफिक लाइट क्या है तो मित्रों दुनिया में सबसे पहला ट्राफिक लाइट 10 डिसंबर 1868 को लंडन के बिटिश हाउस ऑफ पारलिमेंट के सामने लगया गया था इस लाइट को रेलवे के अभियंता जेके नाइट ने लगया था रात में दिखने के लिए इसमें ग्यास का प्रयोक किया जाता था खास बात एह है कि उस समय सिर्फ दो ही रंगों का प्रयोक किया जाता था लाल और हरा तब से दुनिया भर सड़कों पर इस लाइट का प्रयोक किया जाता है दोस्तो यही कारण है कि ट्राफिक सिग्नल का यूज किया जाता है तो दोस्तो हमारे दोरा दी गई यह जानकारी आपके लिए फायदे मन सावित होगी दोस्तो इसी तरह रोचक जानकरी जानने के लिए तुरंती हमारे चैनल एक्स्टर नौलेज अड़्डा को अभी सब्सक्राइब करें तो दोस्तो मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ थैंक्यू दोस्तो